पुत्रों के विवाह के पश्चार मनुवशत रूपा वान प्रस्थ स्वीकार कर अपना जीवन जब तब व्रत को समर्पित करते हैं दैत्य गुरु शुक्राचारे के आवहान पर असरों का दल भयानक विस्फोट के साथ प्रित्वी पर प्रकट होकर विभिन स्थानों पर रिशिमुनियों को अपने अत्याचारों से पिड़ित करता है आहत रिशिमुनि करुन स्वर में भगवान विश्णु को पुकारते हैं वही सच्ची हरी आराधना में लगे मनुशत रूपा की तप शक्ती के सन्मुक असुर स्वैम आहत होकर भागते हैं रिशिमुनियों पर निरंतर अत्याचार की सूचना पाकर समराठ प्रिवरत प्रतिग्या करते हैं कि वे पृत्वी लोग पर शान तेज थापित करेंगे प्रिवरत के प्रहारों से आहत असुर जब दैत्य गुरु शुक्राचारे पर दैत्य शत्रू होने का आरोप लगाते हैं तब कृत्य शुक्राचारे उन्हें अपमानित कर पाताल लोटा देते हैं शुक्राचारे के आभान पर पधारे शनिदेव दैत्य गुरु को प्रताडित कर स्वेव प्रिवरत को दंडित करने की घोशणा करते हैं किन्तु शिरीहरी विश्णु अपने अमोग अस्त्र के द्वारा शनिदेव को आहत कर प्रिवरत की जीवन रक्षा करते हैं कि अपने इसी कुद्रिष्टी से थंसार को अपने चरणों में जुकाने का दंब भर देते शनी देव मुझे अपमानित ना कर रहूं अपमानित ना करूं तो क्या करूं आपकी कुद्रिष्टी से भयानक तो मेरी शक्ति है जब मैं सूर्य चंद्र को ग्रेस कर उनका तेज खंडित करता हूं तब किसी विश्णु का साहस मुझे रोकने का नहीं होता रहूं ओचिस्वर में चिलाना मुझे भी आता है शनी देव देत गुरु शुक्राचायर के पश्चाक आपका भी आंकार थोस्त हो गया अब मैं देत शक्त्रों को स्वयम समय आने पर दंडित करूंगा तुम क्या अपने कटे होए मस्तक से अस्त्र चलाओगे रहूं कर पूछें कि राहूं का खटा हुआ मस्तक कहां कहां से अस्त्र चलाने में सक्ष्रम है यह कारी यदि मात्र मैं करता तो पुत्र शनी जग्दीश्वर भगवान विष्णु के भक्तों से शत्रुता करके तुम अपने सर्वनाश को निमंत्रन दे रहे हो मुझे आपके परामर्श की आवशक्ता नहीं है जूर्यदेव पुत्र शनी मैं तुम्हारा पिता हुए तुम्हारा प्रम हितैशी हूँ तथा पिता के शत्रों को मित्र बनाकर अपनी कीर्थी और यश्का नाश कर रहे हो सौधान सूर्य यदि तुमने मुझे पर अक्षेप किया तो मैं तुम्हारी कीर्थी और यश्का नाश कर दूगा तू क्या मेरी कीर्ती और यश्क का नाश करेगा प्रवंचक? मेरा तेश और मात्र में तुझे भस्ण कर सकता है वो तो मैं तेरे अमरित पान की मरियाद रखने के कारण तुझे शमा कर देता हूँ जब तप फ्रत क्या मेरी कीर्थी और यश्क का नाश करेगा प्रवंचक मेरा तेशन मात्र में तुझे भस्म कर सकता है वो तो मैं तेरे अमरित पान की मर्याद रखने के कारण तुझे शमा कर देता हूँ अपने गौरफ यश्किर्थी का नाश करने वाले को अक्षमा कर देने वाला मैंने आपके अतरिक दूसरा नहीं देखा इन दुष्टों के साथ रहेकर तुम धर्म नीति और मर्यादा का पालन करना भूल गया हूँ कि अपने थोकर जीवित रहने से तो उचित है मृत्य को स्विकार कर लेना जग्दीश्वर भगवान विश्टु के अमोगस्त्र के सम्मुक आज तुम दोनों का भयाना का पान हुआ है सूर्यदेव मैं इस अपमान का प्रतिशोद लेकर ही रहूंगा अपमान की धुदकती हुई ज्वाला में चलते हुई श्यनी की प्रतिख्या भी सुन लें कि समय आने पर मैं विश्णू का इतना ही घौर अपमान करूंगा जिससे विश्णू सारे संसार में कलंकित हो जाएगा ना श्यनी ना केवल अंकार वश ऐसी भयानक प्रतिख्या करना उचित नहीं है उचित तानुचित की शिक्षा श्यनी को नहीं देना सूर्यदेव श्यनी स्वतंत्र है शक्ति शाली है तो जो इच्छा हो वो करो मैं अभागा पिता तुम्हें कल्यान का आशिर्वाद भी नहीं दे सकता प्रतिश्वर विश्णु की अर्थात हमारा क्रोध भड़क कर कहीं प्रतिशोध का रूप न धारन कर ले इसी कारण विश्णु ने आपके पिता और अपने चाटुकार सूर्य को हमारे समीप भेजा तो इसका परिणाम तो और भी अधिक भयानक हो गया रहू अब मैं इस संसार को अपने भयानक शक्ति का आभास करवा के ही रहूंगा पती परमेश्वराए नमो नमा भ्रिगुपुत्र शुक्राचार की विनिती सुने के लाश्पती भगवान के लाश्पती तथा माता पार्वती की शान हमारे भी ना बुलाए यहां आने का प्रयोजन क्या है भ्रिगुपुत्र मैंने अपने महान पिता महर्शी भ्रिगु की आज्या के अनुसार आपको अपना आराध्य स्विकार किया है यह असत्य है शुक्रचार तुमने सच्चे मन से हमें अपना आराध्य स्विकार नहीं किया है यह आप क्या कह रहे हैं के लाश्पती सत्य कह रहा हूं इसके एक नहीं अनेक कारण तनिक्स पश्ट करें महिश्वर सुने शुक्रचार सर्व प्रथम कारण तो यह है कि जो भक्त अपनी भक्ती की घोश्णा करता है वो सदा हमारी द्रिष्टी में संदेह स्पद बना रहता है भक्ती की घोश्णा हाँ शुक्रचारे अनेक भक्त हमारे चित्रों हमारी मूर्थियों को अपने प्रासादों में स्थापित कर हमारे लगु चित्रों को अपने शरीर में धारण कर भभूत मल कर हमारी परम्भक्ती का ध्रम्मुद्पन करते है इस सत्य से तो अब तक मैं इरला, परिचति स्वामी वस्तुता हो उनके स्वांग में है भक्ति के स्थान पर एंकार की संतुष्टी ही प्रमुख रहती है भक्ति और एहंकार तो तो विप्रीत तत्व है महिश्वर अपनी स्वार्थ सिध्धी के लिए अनेक विप्ति इन दोनों विप्रीत तत्वों का प्रयोग एक साथ करने में भी भाइबीत नहीं होते स्वामी आप स्रिष्टी के समस्त कारणों के भी कारण है आपकी गूड भाषा तथा संकेतों को समझना असंभव है तनिक सरलता से अपना कथन स्पष्ट करें नियंता नियभीता किसी ऐसे गूड संकेतों अथ्वा भाषा का निर्माण ही नहीं किया जो तुम्हारी बुद्धी से परे हो देवी पार्वती किन्तु किसी व्याख्या को आपकी श्रीमुक से सुनने का सवभाग्य भला मैं कैसे छोड़ दूं हम तुम्हारे स्वभाव से अपरिचित नहीं है देवी पार्वती तो मेरे पूछने से पूर्व ही मुझे बताएं कि भक्ति और अहंकार का प्रयोग एक साथ कौन करता है इसका एक प्रमाणत हो देत्य गुरु शुक्राचारे के रूप में हमारे सम्मुक ही खने है भूलिनाथ इस परमसत्य को सु देवी पार्वती इनके प्रासादों में हमारी मूर्ती जितनी विशाल होगी चित्र जितना सुन्दर होगा गोश्रा जितनी तीव्र होगी भक्ति से उपजा इनका हैंकार उतना ही अधिक संतुष्ट होगा कम हां स्वामी आहंगकार को मन की संतुष्टी से अधिक दूसरे की प्रतिक्रिया देखने में आनंदप्राप्त होता है हां देवी पाध्वती जब लोग इनके द्वारा स्थापित मूर्ती जितनी अध्वा इनके भक्ति के प्रशंसा करते हैं कि तब इनकाहिंकार संतुष्ठ होता हैं आनंदित होता है के सत्य नहीं है क्यालाश्पसी हम ने सच्चे मन से आपको अपना आराज्ज्स्विकार किया है यदि ये सत्य होता तो तुम हमारे आदेश की परामर्श कहकर अभेलना नहीं करते शुक्राचारे। सत्य तो ये है भुलिनात कि आपके आदेश के पश्चात भी हमारे मित्र शनीदेव और राहु ने हमें पाताल लोग जाने को विवश कर दिया था। शुक्राचारे। यदि तुम कूसंगति और स्वार्थी मित्रों के कारण विवश होते रहे। तो तुम्हें देश्च्य गुरु कहलाने का क्या अधिकार है। तुम देश्च्य के हिद्का नहीं सर्वनाश का कारे कर रहे ह। अब जब तक तुम्हारे मन में हमारी सच्ची भक्ती जागरत नहों। तब तक कैलाश आने का कश्ट न करना। जब तब व्रत इस प्राकरतिक सौंदरी को देख रही हो देवी बहिर्श्मती। आकाश के सूर्य देव के साथ अपने मनमंदिर के सूर्य को भी देख रही हैं स्वामी। उस सूर्य की भाति इस सूर्य को भी अनेक अनेक कार्य पूर्ण करने हैं। यह क्या यह अन्दकार क्यों। यदि अन्दकार न होगा तो रजनी का सौंदर्य कैसे व्यक्त होगा। अन्दकार से सौंदर्य का कैसा संबंध। संबंध है स्वामी। यदि अन्दकार न होगा तो सौंदर्य भी नहीं होगा। अर्थात। अर्थात। सौंदर्य का जन्म ही गहन अन्दकार के मध्य होता है। तुम परिहास कर रही हो देवी। ये परिहास नहीं, सत्य है प्रिये। कवी के गहन अचेतन में कवीता का जन्म होता है। एक चित्र का जन्म होता है। चित्रकार के हृदय की अटल गहराईयों में। समाधी का जन्म, भक्ति का जन्म, ध्यान का जन्म। ये सब भी तो गहन अंदकार के मध्य ही होते हैं एक बीज फुटता है तो भूमी के भीतर गहन अंदकार के मध्य तुम तो दार्शनिकों की भाषा बोल रही हो ऐसी भाषा सुनकर आनंद आ गया मैं नेरंतर यही सोचता रहता हूँ परमपिता ब्रह्मा जी द्वारा स्रिष्टी सनरचना का अपूर्ण कार जो मुझे पर छोड़ रखा है वो क्या है आपको पृत्वी लोग और समुद्र की सीमाओं की पुनर रचना करनी है सुवयम देवरिशी नारद ने बार बार इसका उलिख किया था पृत्वी की सीमाओं तो समुद्र से जुड़ी है उसकी पुनर रचना किस प्रकार की जा सकती है मनो पुत्र प्रियवरत बहिर्शमती परंपिता प्रणाम तुम्हारे जीवन में वो अवसर आ गया है जब तुम अपने पराकर्म बाहु बल एवंग चातुर्य से पृत्वी के सप्त खंड और सप्त समुद्रों की रचना करो ये कारे जगदीश्वर भगवान विश्नु की इच्छा से हमने स्रिष्टी रचना के समय तुम्हारे लिए ही अपोण छोड़ रखा था परंपिता अपनी बात निस संकोच कहो मनुपुत्र प्रियवरत ये सवभागय मुझे ही क्यों परंपिता तुम्हारे जन्म के पूर ही तुम्हारे माता पिता के श्रेष्ट धार्मिक संसकारों के कारण ही ये महानकारिय तुम्हारे लिए निश्चित किया गया था अहो अहो परंपिता मैं धन्य हो गया प्रियवरत तुम्हारे इस महानकारियों में देव शिल्पी तथा देवी बहरिश्मति के पिता विश्व करमा जी तुम्हारे अद्भुत सहायता करेंगे तुम दोनों पूर्ण आस्था से देव शिल्पी का आवाहन करो पुनहां आपके दर्शन पाकर में धन्य हुआ आपकी आज्या पूर्ण करना मेरा धर्म एवां प्रथम करतव्य है तुम दोनों का कल्यान हो देव शिल्पिन विश्व कर्मन देव दर्शन आर्थम अहम आवाहयामी अहम आवाहयामी अहम आवाहयामी समराथ प्रियवरत पुत्री ब्रह्ष्मति प्रणाम पिताश्री अज समय आपको कश्ट देने के लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं असमय नहीं इस आउसर के प्रतिक्षा में युगों से कर रहा था जगदिश और भगवान श्री विश्नु की क्रपा से आज वो शुब मुहरत आही गया इन्हें आपके आशिरवाद और सहीयों की आवश्रक्ता है पिता श्री पुत्री ब्रहष्मति जिस कारी को श्रिष् यह उसके वास्तव के अधिकारी है इस महानकारी में सहीयोग करना हमारे लिए गौरों का विशेय है पुत्र प्रियवरत आग्या पिता श्री परम पिता ब्रह्माहजी की आग्या से हमने तुम्हारे लिए एक दिव्यासन एवं एक दिव्य खड़क का निर्मान किया है कि दिव्यासन दिव्य थरत्त समराध्प्रियवरत्त यह दिव्यासन मैं तुम्हें प्रदान करता हूँ प्रिय अब्रत्त यह दिव्य खड़क भी ग्रहन करो लो और परम्पिता ब्रमाहजी के द्वारा सोपा हुआ यह कारिय पूर्ण करो इस दिव्यासन पर आसीन होते ही तुम दोनों को संपूर्ण प्रिथ्वी का जल वह भूमी भाग स्पश्रूप से दिखाई देगा और इस खड़क से निकला हुआ दिव्य प्रकाश तुम्हारी इच्छानुसा प्रिथी माता के खंड खंड कर देगा अधुगूत इस कारी की सफलता के लिए त्रदेव और समस्त ग्रह नक्षत्रूं की क्रपा तुम्हारे साथ है किन्तु किन्तु क्या पिताश्री दिव् आरम होने के पूर माता प्रिथी की क्रपा अविश्य प्राप्त करना जो आग्या पिताश्री तुम दोनों का कल्याम